ये बात हम लोगों ने ध्यान में रखनी चीए कि पुलीस समर्थन दे रहे हो लोगसभा में आपनों आपने समर्थन जिनको दिया आपके लोगों ने लोगसभा के समय राष्टरवादी कॉंग्रेस का काम किया उद्धो ठाकरी की परड़िका चलो उन तीनों से लिखवा लो कि अगर हम सत्ता में वापिस आएंगे तो मराटा समाज को OBC में आरेक्षन देंगे वो भी रहेंगे, मैं भी रहूंगा, कहा जाने वले, कौन किसको समाप्त कर पाया है राजनिती में कोई किसी को समाप्त ने कर सकता, जनता केवल समाप्त कर सकती है जनता किसी हुआ, कोई किसी हो समाप्त ने कर सकता प्रेश करना है कर ले जब तक जनता का आशिरवाद मेरे साथ है मेरा कोई बाल बाका नहीं हो सकता और जैसा आपने का मेरा अभीमनी हुआ है मैं आपको कह देना चाहता हूँ मैं आधुनी कज़भीमनी हूँ मुझे चक्रवियू तोड़ना आता है मैं तोड़के दिखा हूँगा मराठा अरक्षनावर पुना एकड़ा स्पष्टी करन मी अरक्षनाचा बादू साथ सवाल यह है कि मैंने जरांगे पाटिल इनको बहुत स्पष्ट चब्दों में कहा है कि चलो आप बीजेपी के खिलाफ हो आप हमारे किलाफ हो आप कहते हैं कि हमारे करण नहीं होता है तो आप जिनको समर्थन दे रहे हो लोकसभा में आपने समर्थन जिनको दिया आपके लोगों ने लोकसभा के समय राष्टरवादी कॉंग्रेस का काम किया उद्धो ठाकरी की परड़ी का चलो उन तीनों से लिखवा लो ना उन तीनों से लिखवा लो कि अगर हम सत्ता में वापिस आएंगे तो मराठा समाज को OBC में आरक्षन देंगे और उनको मड़त क आपके पाटी लिए कहते हैं कि मुझे OBC में आरक्षन चाहिए औरोज मेरे पर बोलते वो कहते हैं कि देवेंद्र फटन भीस नहीं देना चाहते हैं देवेंद्र फटन इसने अठकाया हुआ है देवेंद्र फटने पहले तो मैंने उनको एक बात साप शब्द में कहीं कि बैया मुख्यमंत्री और दो मुख्यमंत्री हम जो निरने लेते हैं साथ में निरने लेते कोई अलग निरने नहीं है और मेरे मुख्यमंत्री जिस दिन ये कह देंगे कि उनको कोई मराटा समाज के लिए निरने लेना और मैंने अठकाया हुआ है उस दिन में इस्तीफा भी देतूंगा और रागनी से सन्यात भी ले लूगा